अगर इस तरह से आर्टिस्ट की जो है वो आवास को दबाया चाहेगा और एक फिल्म को मेरी क्रियेटिव लिबर्टी को क्योंकि कुछ लोगों ने बंदू के तान दी हैं हमारे माथे पर रख दी है तो बंदूकों से तो हम डरने वाले हैं और आज मुझे रेप थ्रेट्स भी आ रहे हैं कि कंगना को पता है कि रेप क्या होता है तो वो मुझे एक तरह से रेप की भी धंकियां दे रहे हैं तो इस तरह से वो मेरी आवाज नहीं दबा सकते हैं मैं कहने तो निचाता है रेनोल्ड साहव को रेप का तो बहुत तजर्बा है उनसे आगे फूच सकते हैं कि कैसे होता है रेप तो लोगों को समझाया जाए कि रेप कैसे होता है उनको कैसे तजर्बा है तजर्बा जैसे होता है आप अगर साइकल चलाते हैं तो साइकल चलाने अगर इस तरह से आर्टिस्ट की जो है वो आवास को दबाया चाहेगा और एक फिल्म को मेरी किरेटिव लिबर्टी को क्योंकि कुछ लोगों ने बंदू के तान दी हैं हमारे माथे पर रग दी है तो बंदूकों से तो हम डरने वाले हैं और आज मुझे रेप थ्रेट्स भी क्या होता है तो वो मुझे एक तरह से रेप की भी धंकियां दे रहे हैं तो इस तरह से वो मेरी आवास नहीं दबा सकते हैं मैं कहने तो निचाहता है जर नाल्ड साम को रेब का तो बहुत तजर्बा है उनसे आगे पूँख सकते हैं कि कैसे होता है रेब तो लोगों को समझाया जाए कि रेब कैसे होता है उनको कैसे तजर्बा對 الإresuct टजर्बा जैसे होता है अगर स्यकुल चलाते हैं तो स्यक्ट चलाने का तरजर्बा नहीं होता, तो उनको रेप का तरजर्बा है, अगर इस तरह से आर्टिस्ट की जो है, वो आवास को दबाया चाहेगा, और एक फिल्म को, मेरी क्रियेटिव लिबर्टी को क्योंकि कुछ लोगों ने बंदू के तान दी है हमारे माथे पर रख दी है तो बंदूकों से तो हम डरने वाले हैं नहीं और आज मुझे रेप थ्रेट्स भी आ रहे है के कंगना को पता है के रेप क्या होता है तो वो मुझे एक तरह से रेप की भी धंकियां दे रहे हैं तो इस तरह से वो मेरी आवाज नहीं दबा सकते हैं मैं कहना तो नहीं चाहता है रेनोर्ट साव को रेप का तो बहुत तजर्बा है अगर इस तरह से आर्टिस्ट की जो है वो आवास को दबाया जाएगा और एक फिल्म को मेरी कीरेटिव लिबर्टी को क्योंकि कुछ लोगों ने बंदू के तान दी है हमारे माथे पे रग दी है तो बंदूकों से तो हम डरने वाले हैं और आज मुझे रेप थ्रेट्स भी आ रहे हैं कि कंगना को पता है कि रेप क्या होता है तो वो मुझे एक त तरह से वो मेरी आवाज नहीं दबा सकते हैं